हलो एवरिवन अस्सलाम अलेकुम आज ये मैंने कुछ पाटी वे ड्रेस बनाये है जो मैं आपको दिखाऊंगी सबसे पहले तो मैं इन सबको साइड में कर लेती हूँ और ये मैंने औरगेंजा गाउन बनाया है औरगेंजा फैब्रिक है ये और इस से मैंने ये لेज से चेक डिजाइन बनाई है जिसमें अभी बीच में मुझे डाइमंड चिपकाना बाकी है और इसकी मैंने बालून स्लिज बनाई है नीचे मैंने पीको किया है जिसमें वायर अटेच किया है उससे इसका लूप बहुत अच्छा आता है इस तरह से मैंने ये पूरा गाउन तैयार किया है तेरा साल की बच्ची के लिए ये बनाया है जिसमें चार मीटर औरगेंजा फैबरिक यूज हुआ है और इसमें अस्तर क्रैप लिया है वो भी चार मीटर यूज हुआ है अब ये एक श्रॉग है जिसमें अंदर प्लैन कुर्टी और पैंड बनाया है ये श्रॉग कुछ इस तरह से रेडी किया है इसके कॉर्णर पर लेस लगाई है और बीच में सिर्फ दोरी से इसको अटेज किया है और बाकी पूरा इसको खुला रखा है ये देखे इसके अंदर इसकी कूर्टी रखके मैं आपको दिखाती हूँ इसका लुक किस तरह से आएगा स्रॉग में 3 मीटर कपड़ा यूज हुआ है और इसकी कूर्टी और पैंट में 4 मीटर कपड़ा यूज हुआ है कुर्ती और पैंट दोनों मिला कि चार मेटर कपड़ा ये देखे अंदर अटेच होने के बाद कुछ इस तरह से दिख रहा है और ये इसकी पैंट है पैंट ही सिम्पल ही रखी है नीचे से इसको पुरा राउंड में कट करके फिर बाद में इसको लेज को मैंने अटेच किया है अभी ये एक और नायरा स्टाइल कुर्ती है उपर सिंक्वेंस में रियोन का फैबरिक है और यहां गले पर गोटा पटी लेज दी है और यहां पर भी एक पटी लगा कर बीच में बटान अटेच किये है बॉडी के कपड़े का जो बॉडर है वो नीचे अटेच किया है यहां पर और यह साइड में भी पटी लगा कर मैंने गोटा पटी लेज अटेच कर दी है पीछे भी इसी तरीके से बॉडी के कपड़े का बॉडर दिया है साइड में और इस तरह से पूरी कूर्टी को रड़ी किया है ये देखे, स्लीवस पे भी गोटापटी लेज दी है, बाकी तो स्लीवस सिंपल ही रखी है और ये इसकी प्लाजो है, फुल घेर प्लाजो बनाई है जिसमें उपर मैंने इस तरह से प्लेट्स ली है प्लेट्स अंदर की तरफ रखी है, बाहर की तरफ सिलाई नजर आ रही है और ये एक ड्रेस है, ये सिंपल ही है, हल्दी सर्मनी के लिए बनाया है ये जिसमें कपड़ा कम था, तो यहाँ पर मैंने जॉइंट लेस अटेच करके बाद में कपड़े को जोड़ा है और फिर इसमें नीचे भी लेस लगा दी है, जिसकी वज़े से इसका लूप बहुत अच्छा रहा है यहाँ पर गले पर भी लेस लगा के मोती बटन अटेच किये है और नॉर्मल अम्रेला स्लीव्स रखी है और यहाँ पर भी लेस अटेच कर दिये अब इसके साथ मैंने वाइट पैंट बनाई है जिसमें डोरी लूप बनाकर इस तरह से पैंट में अटेच कर दिया है बाकी सिम्पल ही है पैंट सिप नीचे थोड़ी सी पैटन की है और यह एक रियोन कपड़े पर कुर्ती है जिसमें मैंने बोटने गला बनाया है और यहाँ पर गोटा पटी लेस से डिजाइन्स की है और बीच में दोरी अटेच की है स्लीब जी कुछ इसी तरही जिस से बनाई है गोटा पटी लेस लगा कर बाकी सिम्पल ही है वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सेर जरूर करें चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से अन करें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए लिए लापीज बनाई है